आज हम चिकन पॉक्राइब के लिए और आज हम लोगों ने एक कप दूद लिये बॉइल मिल्क है और यहां पर हम लोगों ने लिया हुआ है जिसको फाइंडिर चॉप कर लिया है यहां पर ब्रेट क्रम लगेगा यह जो प्रॉकेट्ट है उसको कोड करने के लिए वन टेबल स्पून अग्रकलसन का टो हम लोग ने करीब मai लिए है चीज और इसके अन्दर जाएगा गरम नियुंदर वे साथ है यहां पर बूर्टिबन कर दो ही ते सूरी है यहां पर एक सपेज़ा ही युद्ट पर यहां पर इसमें जाने वाला salts यह बनता हिए तो U добler जाएगा अब इसको भेराने का तरीका बताएगे ऩगे देगो हमने Dort तो श्रीप नरम करके नइए कालर बैंकिने करें अभी मीर्ची को हमने चॉपन से चॉप कर टीओ अध्रव योष्ण डाले इसके भी कच्छी स्मेल जाने तर अच्छे से भूने गे अभी है मैदा डालेंगे और मैदी को भी अच्छे से भूनेंगे मैदा अच्छे से भूनके हो गया अभी इसमें दूद दालेंगे और चिकन दालेंगे पर ये दूद दालेंगे दूद को अच्छे से मैदे में मिक्स करेंगे अब यहां चिकन दालेंगे चिकन को अच्छे से बॉइन करके ये करके लिए मसारा दाल दिये और मुझरूला चीज दालेंगे और इसको अच्छे से सुखने तक आटे की तरह सुखने तक पकाएगे देखो आटे के जैसा हो गया एकदम सुख गया अच्छे से अभी इसको पंके के मीचे ठंडा करेंगे फिर बताएगे देखो हाथ को तेल लगा दिये अभी देखो थोरा सा पोशन उटा के उसको सिरिंडर का सेफ देंगे देखें ऐसा ऐसा सब बनाएगे पिर आपको बतादेगे अभी हम मैदे में कोट करेंगे और अंडे में डीप करेंगे और ब्रेट गिरम में कोट करेंगे ऐसे सब कबाब ऐसी बनाएगे फिर आपको बताएगे अभी हम लोग सारे जो है इस तरीके से मेदे में कोट करके रख रहें अभी यह उठाएंगे अंडे में कोट करेंगे और साइट में रखेंगे पहले हमने मैदे में कोट कर दिए इसा सब को करेंगे इस ही फिर आपको टंती टाइम बटा बताएगे तोरह सा तेल दाले और अभी इसको फ्राइ करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे इसको बनाकर आप रीजर में भी रख सकते हो एयर टाइट कंटेनर में या फिर जिपलॉंक बैंग में इसको बनाकर ऐसे भी रख सकते हो अब इसको निकाल कर फिर उसको फ्राइ कर सकते हो अभी हो गया अभी इसको निकालेंगे और सब करेंगे देखो हमने चिकन क्रोकेट बनाए एकदम फर्स क्लास बनाए बार से क्रिस्पी अंदर से क्रीमी बनाए देखो हम तोर के बता देखो इसके आधि क्क Inf analog बनाए तोर्फ वार्स से बनाए और हर च्वinks खूसर पर क्रेश कोंधन में था इसकी बनाए जा ayuda कि क्रेवkhj peace and love, peace